आज हम बनाएंगे हरे मटर का बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा नाश्ता। मटर का सीज़न है, आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके भी खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा कप मटर ले लिया था, उसमें चार पाँच लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्ची डाल के मैंने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया। दरदरा पीसना है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ में ढेर सारा हरी धनिया की पत्ते डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे, थोड़ी सी kasturi methi डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें आधा कप के लगभग maida ऐड करेंगे। आप इसकी जगह पे गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा बनता है। दो चम्मच इसमें हम oil डाल देंगे, oil घी जो भी आप पसंद करते हो डाल सकते हैं। थोड़ा सा garam masala डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिलजुल जाएँ। और ध्यान दें कि मटर को पीसते समय पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। और यहाँ मैंने बहुत अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया, देख सकते हैं अच्छी सी मुट्ठी बन रही है। अब हम इसमें एक चम्मच पानी डालेंगे, बिल्कुल आपको एक चम्मच ही डालना है, एकदम हार्ड सा डो बना के तैयार करना है। अगर पानी की ज़रूरत ना हो, जैसे कि आपने मटर में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है, तो आप पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। देख लें कि ऐसे ही डो बन जा रहा है तो, और नहीं बनता है तो आप एक चम्मच पानी डालें जितना मैंने डाला है। और ये देख सकते हैं बहुत अच्छा सा डो बन के तैयार हो गया और एकदम हार्ड डो लगा के मैंने तैयार कर लिया है। अच्छे से मसल मसल कर गूँथ लेंगे। डो तैयार है तो अब हम इससे छोटे छोटे पेड़े जैसा बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो सिंपल या अपने अकॉर्डिंग कुछ डिज़ाइन वाले भी बना के तैयार कर सकते हैं, जैसे आप पसंद करते हो। और इसी तरीके से सभी को हम बना के तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं मैंने सारे नाश्ते बना के तैयार कर लिया। अब इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल बिल्कुल हल्का गर्म होना चाहिए, हमें इसे लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। सारे मैंने नाश्ते को डाल दिया है। जब ये एक साइड से सिक जाए तब हम इसे पलट लेंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ही क्रिस्पी भी होता है। आप इसे कभी भी पार्टी या स्टार्टर के रूप में सर्व कर सकते हैं, शाम की चाय के साथ बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ईजी बन जाता है। और ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा खस्ता भी बहुत बनता है और आप इसे ट्रैवल में ले जा सकते हैं, दो तीन दिन तक आराम से एंजॉय कर सकते हैं। फ्रिज में रख के आप इसे एक हफ्ते तक एंजॉय कर सकते हैं। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता जो है फ्राई हो चुका है, अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ गया है। तो फटाफट से अब हम इसे निकाल लेंगे। और ये देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना, बहुत ही क्रिस्पी। अगर मेरी आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को Like कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई मज़ेदार recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.